आयोध्या में जल्द ही राममंदिर बनने वाला है जिसका भूमी पुजन आज आयोध्या में किया जाएगा भारत के देशवासी और रामबक काफी अर्से से इसका इंतजार कर रहे थे और आज वो दिन आगया है पांच अगस को आज प्रधार मंत्र नरेंद्र मोधी और कुछ साधू संतों के साथ भूमी पूजन किया जाएगा कोट की एक लंबी प्रोसीजर के बाद और कोट की मुहर लगने के बाद आज ये उत्साह का दिन आया है और ये उत्साह पूरे देश में मनाया जाएगा विधर में भी कुछ ऐसा ही हमें नजारा देखने के लिए मिला इस वक्त हम नाकूर में जहांके बढ़कस चौक पर विधायक गिरिश्व्यास और विधायक प्रविन दटके इनके हाथों पूजा होने वाली है इस वक्त यहाँ पर राम भक्त बहुत बड़ी संख्या में हाँ पर मौजुद आईए उनसे हम बात करेंगे कि आकिर क्या फील कर रहे है वो किस तरह का उत्साह उनमें नजर आ रहा है सर क्या कहेंगे आज बहुत बड़ा दिन है आप राम भक्त है किस तरब अपना अनुभा बताएंगे आज इत्ते लोगों ने जो इत्ते साल का प्रजीश्रम दाओ खतम हो रहा है आज जैश्री राम बहुत अच्छा लग रहा है दिवाली जैसा लग रहा है इस बार राम जैसा सजावट अपने नाकपूर में जैसी राम नुमी सजावट होती है वैसा सजावट और दिवाली के दिन जैसा लग रहा है आज बहुत अच्छा लग रहा है धन्यवाद हमारे साथ और एक राम भक्ते उन से हम बात करेंगे सर क्या कहेंगे आज बहुत बड़ा उत्साहा का दिन है बढ़कस चौक को या फिर सभी और हमें भगवे नजर आ रहे हैं क्या उत्साह नजर आता है हमारे को तो आज ऐसा लग रहा है कि दिवारी से भी बड़ा त्योगार है हमारे लिए और जो हजारों लोगों ने आगुती दी थी अधिया में राम मंदिर बनाने के लिए वह सपल हो गए और हमारे माने निया प्रदान मंद्री नर्यनर मोदी ती आज वहां का सिला निया इससे बहुत बड़ी खुशी हमारे को हो रही है तो देखिए आप अलग अलग तरीके से अपना जो है अनुभा बता रहे हैं काफी एक लंभा संगर चला था राम लल्ला की का मंदिर बनने के लिए काफी सपने थे लोगों के रामभक्तों के कुछ रामभक्त इस वक्त हमा एक तपश्चरिय कर रहे थे आज उसका फल साकर हुआ है हमारा कहना यह है समस्त हिंदू संगटनाओं को हिंदू परिवारों को मैं हार्दी अभिवादन और अभिनंदन करता हूँ इस मौके पे लोग सहमत तो है लेकिन लोगों में डर भी है तो वह डर कहीं आपको नजर आता नहीं है मेरा बोलना सिरफ इत्ता है कि यह सोशल डिस्टंसिंग जो है उसका पालंग करते हुए आप प्रभु की सेवा करेंगे तो प्रभु हर समस्या से आपको निवारं कर देंगे और वै दिवाली की मनाना चाहिए यह मेरी परसनल उपिनूर खान गया जाए कि शाम को दिये लगाए जाए एक दीवाली जैसे को मिद्ल वाल ख़डा किया जाए मतलब दिवाली हम लोग मनाते ही इसलिए कि प्रबूराम का वनवास खत्म होने के तो आज प्रबुराम अयुद्धा में आये थे तो है दो के जो माहल था वो माहल एक्षिल में बहुत ही पावन हो गया था तो आज भी माहल जो आप देख रहे हो माहल पावन है तो इसे सबसे बोला जा रहा है कि दिवाली जैसा यह त्योवार को मनाया जाए यहां पर और इक बुजूर्ग सज्जन हमारे साथ उनसे बात करेंगे सर राम लल्ला का मंदिर बनने जा रहा है उसका शिलन्यास आज है क्या कहींगा तब तीक है बनने को ना बना अंगलों सॉलेने ने ना और कुछी ने साथ दिया लेकिन भारतिया जनता बाठी साथ दिया और बना आज जो उद्गाटन जो हो रहा है वो सब इक में इच्चा थी जो कि बोलते हैं कि हमारा मंदिर है उनकी इच्चा पूरी नहीं है आखिर हिंदू की ज्यादे जीत लिए और इसमें सबसे बड़ा हाथ है बीजेपी वालों का नाम तो नहीं लेता लेकिन सभी बीजेपी वाल अब पहले से बोलते हैं अपने सुपीता खुद करो कोई बात नहीं यह तो चलते जाएंगा उसकी दवार निकलेंगी निकल जाएंगे हमारे साथ और भी यहाँ पर कुछ लोग है उनसे बात करेंगे सर बड़कच चौक पर बहुत बड़ा कारेकर मायोजित किया गया है यहाँ पर मास्क और जो मिठाईया बाटी जारी है क्या कहेंगे आज संपूर्ने हिंदुस्तान का सबसे बड़ा उस्व मनने जा रहा है जो सबके शद्दास्तान प्रभुषी राम चंद्र जी काज भव्य मंदिर के निर्मान काज गुमी पुजन है तो बड़कच्चो के अइतियासिक चोक है यहाँ पे शुरुवात ही बोल सकते कि मिठाया डीजे हर घर में दीप लगा है ऐसे सबको बता गया है यह उस्सा अभी उस्सा बनने जा रहा है जै देवी जै देवी जै मैशा सुर्मदनी उतेक्त्या सुर्मदनी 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 सुपाशा करका फुटा आज़े वे लुगाएिषौ जाराग दूसेटल, सुने वे विधाइब लुग द्न, सौने वापलड़ेवाथो, लुग शिटल, समय वेवाइब त्रहत्वरेकनल, सुने वाफलल, सुने भापल्ड़ेवाईब तुम् मुटकृ अब लोग अधि अधिश्य दुरुपानी देशादल्या प्रक्ते घिंडू जमना आज एक स्वाबी मना से अक्षेन है आनन्दा चांड है अनु तो सगा देश बर साधर होतो है आच्चा या प्रसंगी जेमा प्रभु राम चंद्राच्या भोव्य मंदिराच्या निर्मानाची भूमी पूजनाच्या शुर्वा थोणा रहे त्या पूरुवे एच्चा मदे अमाला या भागा मदे मिठाई मास्क वाडू नामी आनंदे वेक्त करतोत संदकाई आमच्या इतल्या मित्र परिवाराच्या वतिन इते आज फटागाता शोव दिखील इते आयुजित केला है आणि आमी तमान त्या कार्शे उकानना जा लाखो लोकाननी स्वता राम लला हम आएंगे मंदिर भव्य बनाएंगे या एका नार्या वर अपला बलिदान केला त्या लोकानना आज आमी स्मरण मुरून आदरान जेली करतो है तैंच्या बलिदाना मुए आज ओटी मोटी इंदू शक्ती उगी राएली और आज आमाला सूरन दिवस आमाला पाहला मेहला आमचा सौकात लेनेक कारे करते है जानि आदोलाना जेले पहले वे पासुन त रथे आत्रा निगे परेंत तैंच्या अनंतर चा पूरचा टप्पय टप़े जा सगे आदोलाना सहबागी गेतला आमी स्वता सहबागी होतो, एक दा आमी नहीनी चे जेल मते होतो, एक दा आमची टीम पूरुन इतली असलेली प्रतापगड़ जेल मते जाऊनालो आँच वेला प्रतापगड मते असतना, ये बाबरी मस्टिचे ढचा पढ़लेची आनन्दाची बात मी, आमाला जेलर तिरिपाटी होते, त्रिपाटी नी दिली अनी जेल मतेले, आसलेले, मकते जारखन मतेले, आसाम मतेले, बंगाल मतेले, सगा कार सवकानी मिलून, खुप जलोष केला, आमी तिते महापरशाद केला, आनी एक अनन्द तिते आमी सातरा केला, आनी आँ खर्ताना आमचे उर, त्याई वेला पुरुनाला, आज जेवाँ, भुमी पूजनाचा मंगल प्रसंग, त्याई वेला असा तुच्छा देश बरा मते आए, पुरोनाचा काया आमदे थोड़ा से जरा अड़जनीचा दिसता है, कि ते प्रकटी करण, ते प्रस्तुती करण दिसत नाई, पन्द आज कोरोना नसता, एक एक रस्ता, एक गल्ली, एक चव, हा इतका प्रचेंड सजला आसता, तेजी कल्मनाच करवत नाई, प्रभु रामचंद्र या करण, इतनी निर्मान वेल, और आता, कुटला इवाज, या देश्या मदे जातवी ते चाए, इता राव रानर नहीं या चाहा हमाला विश्वाच्ँ वानाव री याजे सरीरा याज़ सरीरा याजे सरीरा